जेनु से उठी आवाज इस्तिपादे बीजीपी सरकार मोरवी घटना को लेकर जेनु से उठी ने किया परदस्तन घटना पर बीजीपी सरकार पर उठाए कई सारे सरवाल और आरुब लगाया गुजात के मोरवी हासा के बाद सभी विवच्ची पार्टिया बीजीपी सरकार को कट घरे में खड़ा किया हुए हैं कि गुजात की बीजीपी सरकार इस मामले पर अपनी सफाई देते हुए उच्चितरी जाच बैठ खा चुकी है लेकिन उसके बहुजूद भी जेनू केंपस के अंदर देखे किस तरीके से आज गुजरा सरकार के खिलाब इस्तीपे की मांग करी जा रही है और लगातार जिस तरीके से जो भी मोरवी में 134 लोग की मौत ही उसके बाद बीजीपी को जिम्मेदार ठैरा जा रहा है तस्बीर हम आपको दिखा रहे हैं जेनू केंपस के अंदर की किस तरीके से आज जो जेनू उसके दौरा जो परदस्तन है वो यहाँ पर किया जा रहा है और बीजीपी सरकार का जो इस्तीपा है वो मांगा जा रहा है कर बीजीपी को जो परीजीपी को जा बाद वो मांगा जो अंदर का रहा है जो कर रहा है जो फिय्कका घ शुक्या है जो पर कि अजय ख़ें रहा है और इस बात को समझ रहे हैं कि बीजेपी का जो सरकार है गुजराट के अंदर जो सरकार है जो गुजराट मॉडल को इस देश के अंदर दिखा दिखा के में 2014 में बोलते हुए सेंट्रल में सरकार में आया है वही मॉडल आज हमारे सामने आप सभी के सामने उसका खुलासा हो चुका है कि वह मॉडल तरफ यह ब्रीज बनाने का जो सस्पेंशन ब्रीज एक सो चाली साल कुराना एक सस्पेंशन ब्रीज था वो ब्रीज एक तूरीस देशन स्पॉट फा गुजराट के अंगर और मॉडवी ब्रीज में यह जो कॉंट्राक्ट है उस ब्रीज को ठीक करवाने का जैसा एक कमपनी को जाता है जो कमपनी जाना जाता है बल्ज बनवा था वैसा एक कंपणी को उनके हाथ में एक करोडों रुपय का टेंडर दे दिया जाता है उस टेंडर के आधार पे एक वीक पहले उस सपेंशन ब्रीज को विदाट इनी चेकिंग उसको फिट से खोल दिया जाता है और उसके बाद हम क्या देखते हैं एक होरी सी वीडियो आत पूरा आप देखेंगा अगर बोजी वीडिया सुभी चौदरी से लेके सकते हैं उनका एक नरेटीव जब दूसरे राज्यों में कहीं पे भी इससे पहले भी कोलकाता में बिच भीराया कहीं पे भी हुआ है तो उन्होंने जिस तरीके से सरकारों की तरब एक नरेटीव प लेकिन अब जब गुज्राट का बारी आया है वाजब सरकार का बारी आया है सामने चुना हो आया है तब हम देख रहे हैं कि यह पूरा जो इन पे इक तरीके से भाता जाया है उसको किस तरीके से भाता जाया है वाज यहाँ पे जो जो प्राइमिनिस्टर है जो आज के समय पे गुज्जाट के अंदर अपने इलेक्शन क्यापिन को लेके लेते हुए जा रहे है करें किसके लिए करें क्या हो जा आज यहाँ पे जो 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 परिवारों को लिए उनके साथ खड़े होने के लिए इस दुख के घरी में उनके परिवारों के साथ जिनका जान गई है उस जिम्मेदारी को पूछने के लिए कि एक सस्पैंशन ब्रिजा साल पुराना है जिसको हाली में एक एक सप्ता भी नहीं हुआ है है कि उसको फिर से टूरिस डेस्टिनेशन था उसको फिर से खोला गया है यह बोलके इसका मरंब्ब हुआ है जिस company को tender दिया गया था वो company जो bulb वगर बनाता है उसका कुछ लेना देना नहीं है bridges बनाने से या suspension bridge बनाने से या उसका कुछ specialization नहीं है तो यह समय पे हम चात्र जो हमारा union है इससे हम पूछना चाहते कि क्यों गुजडाट में जो भाजपा सरकार है उन्होंने ऐसा एक company को tender दिया जिस company को कुछ लेना देना नहीं था एक bridge का suspension bridge बिज बिनबाने से दूसरी बात है इन जो तमाम सारे 130 लोगों की जान गई है ये कोई छोटी मोटी घटना नहीं है इसमें एक moral responsibility लेके गुजडाट का जो मुखे मंत्री है एवंग तमाम सारे भाजपा के जो नेता हैं जो आज के समय पे इसको ढखने की कोशिश कर रहे हैं उनको इस्तिफा देने की जरूरत है साथ-साथ आज के समय पे हम मीडिया को भी फ्रशन पूछना चाते हैं जो गोधी मीडिया हैं जो खास करके नरेंद्र मोधी इवंग भासपा के नेताओं के इड़गिर्ध खूमते रहते हैं उनके development के नारे बुलंद करने की कोशिश कर रहे हैं हम उनसे पूछना चाते हैं क्या यह आपके development की model है जहां पे 130 लोगों की जान चली जाते हैं और उसके बावजूद आप मीडिया में आके आप टीवी में आके उन जिनका जान गया है आप उनहीं पे सवाल कर रहे हैं उनकी गलती थी कि उन्होंने ब्रीज में चले गए यह पूछने की जरुवत है कि वहां पे क्यूं ऐसा सिस्टम नहीं था कि अगर ज्यादा लोग जा रहे हैं तो वह पर अलाओ नहीं किया जा या कोई उस मामले को लेकर FIR अभी दर्ज हो चुकी है, कई लग उसमें विरफ्तारी हो नहीं है, जांच भी वैट गई है, फिर उसके बाद आप लोग क्या चाहते हैं, क्या लिए देखे हम ये बोल रहे हैं कि ये कोई छोटी-मोटी घटना नहीं है, जहां पर आप दो-तीन FIR कर दे आप 9 लोगों को उठा ले FIR करके और बोल दे ये गलती थी, क्योंकि 130 लोगों का जान जाना या एक इनसान का भी जान जाना सरकार की जिम्मेदारी के वज़े से सरकार की गलती के तरफ से ये माफी लायक नहीं है, क्योंकि अगर सरकार लोगों ने भरुसा करके चुना है, तो सरकार को एक जिम्मेदारी दिये और यह कोई छोटा-मोटा गलती नहीं है क्योंकि हम समझ रहे हैं कि उस ब्रिज को अभी हाली में ठीक करवाया गया है अभी देखे वो एक पार्ट है और उनके जो पधादरिकाडी है प्रसाशन के लोग है वो लोग जाएंगे मिलने जाएंगे मैंने फिर से दोराया ओबात कि किसी को कमपेंसेशन दे देना 140 लोगों का जान चले जाना 130 लोगों का जान चले जाना और उनको कुछ लाखों का कम सजा 130 मासुम लोगों को जिनको उसका पता भी नहीं था उनको मिला तो बात यह है कि सरकार को रेस्पॉंसिबिलिटी लेना चाहिए और भाजपा के सरकार को रेस्पॉंसिबिलिटी लेके इस तैकिकात में जो लोग वो समझ भी रहे हैं कि उनकी गलती थी वोस फॉर्म का द Laoती था नहीं तो अरेस्ट नहीं ओते से चार से पांच लोग वो फार्म झिनको टेंडर दिया घ्या था उनके लोग है सरकार मवाए और संपनी ने खुद ये लिया तो मतलब सरकार कहींना कहीं जिम्मेदार हुए तो सरकार जिम्मेदारी आगर उठा रहे तो गलत फॉर्म को दिया है जो सही से काम नहीं किया है तो सरकार को भी रेस्पॉंसिबिलिटी लेके इमिनेटली वहाँ पर इस्तफ़ा देना चाहिए